नियूज यू केन यूज मेंज आप उन खबरों को पढ़ीए उन खबरों को सुणिए जिनको आप यूज कर सकते मिल एक्जाम के परस्पेक्टिव से क्योंकि आज के सोसल मीडिया के समय में बहुत सारी नियूज आती रहती ए बहुत से उनमें से तो आप उन्यूस को चूज कीजिए जो कि आपके एक्जाम में उपयोगी हो सकती है या उन्यूस चैनल या उन्यूस पेपल को सेलेक्ट कीजिए जहां से आपको अथेंटिक न्यूस मिलती हो तो अपने टाइम को सेड़ कीजिए और आगे बढ़िया वेलकम टू माइब विकास रवास्तों आज हम लोग एंसी आर्टी क्लास 11 की इंडिया इंवार्मेंट से चैप्टर नेचरल है जाज और डिजास्ट्रे स्टार्ट करने जा रहे हैं चैप्टर को स्टार्ट करने से प जैसे कि फर्स चैप्टर में जो पहला टॉपक रहें वहां तो तो दिजास्ट्र rules और दन क्लासिविकेस्ट्र बनेचरल सब्सक्ऱ गांने। Earthquake, social environmental consequences of earthquake, effect of earthquake, earthquake and hazard mitigation, tsunami, tropical cyclone, structure of tropical cyclone, consequences of tropical cyclone, floods, consequences and control of the floods, drought, types of drought, drought prone areas of India, consequences of droughts, landslide, landslide vulnerability zones, consequence of lands and mitigation. and disaster management. वहां से आप डाउन्डोड कर सकते हैं, अगर वहां पे आपको किसी वज़े से नहीं मिल पाती है, तो वीडियो के description box में मेरे profile का link दिया गया है, वहां से भी आप मांग सकते हैं. आपको आपको नेचर में चेंजिस देखने को मिल सकते हैं, उतमें भी दो category है, एक तो slow changes होते हैं, gradual process होती है, और एक sudden changes होते हैं, gradual process जैसे की evolution of landforms, या organism, organism, organism या landforms का evolution, उद्वाव, या sudden भी हो सकते हैं, जैसे की जौनो मकी का फटना, सुनामी का आना, बोकंप का आना, और lightning वगएरा, ठीक है, thunder strong वगएरा, यह सा, अगर नेचर के perspective से देखें, तो ये सारी घटना है, ना तो ये अच्छी है, ना तो ये बुरी है, मगर अगर हम उसी जगए पर इंसान की perspective से देखें, human perspective से देखें, तो ये value loaded है, क्यों इनके आने से पहले हमें काकी arrangement करना पड़ता है, और इनके जाने के बाद भी हमें काकी arrangement करना पड़ता है, तो ये value loaded है, कुछ इसमें से changes desirable होते हैं, जैसे की season का बदलना, पलो का पकना, और कुछ undesirable होते ही, जैसे की भुकम का आना, बाड़ का आना है, जो दिछरी जाना, okay, disaster आप किसको कहते हैं, क्या है disaster, disaster वही है, जो की undesirable है, ठीक है, disaster is an undesirable occurrence resulting from forces that are largely outside human control, जो की human के control से, human के नियंतर से बाहर है, जिसको control कर पाना, जैसे की, बोपाल gas tragedy हुए, ठीक है, चर्नोबिल nuclear disaster हुआ, युद्ध होते हैं, CFC release होती है, कही सारे electronic components से, गेन हाउस gases का बढ़ना, carbon dioxide, methane वगारा, ओजों, water vapor, environmental pollution में भी category है, जैसे की noise हो गया, air pollution हो गया, water pollution, soil pollution, तो यह सब disaster है, ठीक है, जो की, which are caused directly by human action, जो की, directly आप कैसे है, human activity की वज़े से आते हैं, जाधा तर, इसमें सारे human activity की वज़े से हैं, 90% इसमें योगदान, human activities का है, तो इस कारणार से, government ने कुछ initiative स्टार्ट की है, जैसे की, establishment of national institute of disaster management, okay, national institute of disaster management established किया, और एक summit हुई थी, Rio de Janeiro, जो की ब्राजील में है, 1993 में, okay, आज सम्मेंट, इसको कहते हैं, world conference हुई है, disaster management पर, 1994 में, Yokohama, जो की जापान में है, okay, तो इस तरीके से, government बैठा के बुलाए गए, starting में, फिर उसके बाद decision लिए गए, और काई सारी policy निकाले गए, ठीक है, अभी सब के बारे हुँ discussion करेंगे, one by one, यहां पर यह चीज देखने वाली है कि, disaster और natural hazard दोनों अलग अलग चीज़े हैं, ठीक है, ध्यानकेगा, natural hazard या disaster में क्या difference है, यह समझ लेती है, natural hazard जो है, वो element है of circumstances का, ठीक है, in natural environment that have the potential to cause harm to people or property both, जो कि लोगों की property, संपधा और लोगों दोनों को, means, human beings को भी नुकसान पहुचाता है, ठीक है, उनकी property और human beings मतलब की death हो या बिमारी हो इस तरीके से, these may be shift or permanent aspect, यह तेजी से और हो सकता है कि permanent ही रह जाए, ठीक है, इसका impact, of respective environmental setting, जैसे कि, like current in ocean, कुछ changes होए तो, आज भी हमें cold current और warm current देखनों को मिले, ocean में, ठीक है, या steep slope बन जाए कहीं पर, crack की वज़े से, प्लेटों की crack की वज़े से, unstable structure feature इने हिमालयाज जैसे हो गया, और extreme climatic condition हो गया, in desert, or glaciated area, तो यह सब कुछ ऐसे चीजे हैं, जो कि permanent हो गई है, ठीक है, जो कि property को नुक्सान तो पहुचा रही है, और human beings खुद को भी इन लोगों को भी काफी नुक्सान पहुचा रहे हैं, अगर हम disaster की बात करें, यह natural हजार की comparison में sudden होता है, अचानक से होता है और काफी ज़्यादा impact दाता है, ठीक है, जैसे की death हो, loss of property, disturbance of social system, life, ओकी हो, जिन चीजों पर इनसानों का बहुत ही कम यह कहें कि बिल्कुल भी नेंदर नहीं होता, ठीक है क्योंकि यह कुछ समय के लिए आती हो, काफी बड़े scale पर impact डालती है, अब जब किसी की death हो गई, इस natural disaster की वज़े से तो उसको तो दुबारा नहीं लाए जासकता, तो इस तर natural disaster की वज़े से damage होते हैं, उनको हमने मिंस अंतराष्टी इस तर पर प्रभाव देखे हैं उन चीजों के, ठीक है, जो कि beyond है the means and capabilities of individual, किसी भी एक नेशन की capability और जो भी उसके पास साधन है, उससे बहुत बड़ी हैं यह damages, ठीक है, तो सारे नेशनों को ने इसी वज़े से स लोग अकेले-अकेले नहीं रड़ सकते हैं, अगर हमें इन सब चीजों को करना है, तो हमें साथ में आना होगा, ठीक है, इस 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 वाज़ेड एज ता युनाइटेट नेशन जर्नल एसेंबली इस कारण से यह इस किया गया, 1989 में जर्टेट नेशन की जर्नल एसेंबली म लुकारान जर्टेट नेशन उर्टेट नेशन की रुख लेग जो कि 1994 में यॉकोहामा में हो थी ठीक है? वोल्ड कॉन्सर उर्टेटी में इस खारण चैसे हम युकोहामा स्टेटी यद्ट यट्ट प्लान उपफ एक्शन फोर सेफर वर्ड भी कहते हैं, ठीक है? युकोहा डिजास्टर को classified करें तो चार केटिगरीज में होगी जैसे कि यहां पर समझें एक होगे एक्मास्फरीक फिर टेरिस्ट्रियल फिर एक्वाटिक एंड बायोजिकल बायोजिक एक्मास्फरीक में क्या क्या आईग Girai यहांगे एक्मास्फरीक में आपको में एक्मास्फरीक दिख सात हूं बागी तो आप ने देखे है सोगे टी वी चानियल में और सम्झे भी होगं यह देखें बिज्उर्ड, यह में भिज्ञार्ड है क्या यह ॥128 जो की वहाइरी स्ट्रॉंग और कॉंस्ट्रेन्न भिल्ड के साथ आते हैं ठीक है एक्स्टीम स्ट्रोंग बहुत ही तेजी से बर्फॉक अगरना करें तोफानी बरबारें ना टेरेस्ट्रियल में क्या क्या हैंगी टेरेस्ट्रियल में आएंगे आर्ट्विक वाल्कैनिक इरॉप्शन लैंड्स लैड्स अवलांचेस सब्सीडेंस यह और स्वाइल इरोजिन वही पर अक्वाटिक में फलर्ट्स आ जाएंगी टार्व वेफ आजाएंगी ओशेन करेंस आजाएंगी स्टॉम सर्ज हो जाएंगी और स्वामी आ जाएंगी ठीक है बायोलोजिकल में प्लांट्स एन अनिमल ऐज कुलोनाइजर जैसे कि लोगास्ट हो गए ठीक है यह सब इनकी वजह देमेज्ट होते हैं तो चार केटिगरी है फर्स एक्मास्फरीक सेकेंड टेरेस्टियल थर्ड एक्वाटिक और फोर्स बाइलोगिक ट्यान रखेंगे अगर इसाम में पूछता है कि नेच्टिगराइज कीजिए तो आप इन चार केटिगरी में केटिगराइज कर सकते हैं एक्मास्फरीक टेरेस्टियल एक्वाटिक और बाइलोगिक आगे देख लेते हैं योगों हमाई स्टैटिजी और इंट्रेशल डिकेट फोर यह क्या है क्या हुआ कि जितने भी युनाइटेटेशन की मेंबर थी और अधर स्टेट से यह सब वर्ड कॉंफरेंस में मिले आकर जो की नेच्टिट्र डिजास्टर को रिडूस करने के मक्सर से बुलाई गई थी कहां योगों हमा में टूंटिसेवन तूंटिसेवन तू रेजूलूशन लिए गए ठीक है जो कि यहां पर मेंशन किये गए है पहला है इट विल नोट दाट इच कंट्री है जोवरेन डिस्वांसबिल्टी तो प्रोटेक्ट इस सिचिजन फ्रॉम नेच्रल डिजास्टर ठीक हर एक देश की अपनी संप्रभू जिम्मेदारी होग अपने देश के नागरिकों को नेच्रल डिजास्टर प्राथिक आपदा से बचाने का कोई भी अन्य देश कमिन्स पहल नहीं करेगा पहले उसी देश को कदम उठाने होगे इट विल गिव प्रियोर्टी अटेंशन टू देवलोपिंग कंट्री इसको प्रियोर्टी देग अगर यह देश कुछ से नहीं कर पा रहे हैं जैसे कि जो लीश डेवलप्ड है जो की लैंगलोड कंट्री है नेपाल वगरा होगे अब ठीक है इस्मॉल आइलेंड डेवलोपिंग स्टेट्स हैं तो इन सब वोको मदद कौन दे सकता है डेवलोपिंग कंट्री दे सकते हैं इससे क्या होगा इत विल्डबलेप्रEइबसें स्टें नेशनल क्यापिसिटीएां निकियाश्च पिपणिटी इससे उन देसों की नेशारीश की थोवे बड़े ही क्योज है अन देसों की मदद मिल लग है तो अगर किसी देश को अपनी strength या capacity को बढ़ाना है तो उसको कुछ इस तरीके से कदम उठाने होगा पर नेचरल और दिजास्टर प्रिवेंशन मेटिगेशन करें प्रिपेडनेस रखें मोबिलाइजेशन हो किनका नॉन गौर्णमेंट और अर्गराइजेशन का और लोकल कम्यूंटी का भी पार्टिसिपेशन ज्यादा ज्यादा हो तो वह नेशन अपनी capacity और capabilities को बड़ी अस असानी से बढ़ा सकता है ठीक है तो यह इन दोसों को इन सब जो एम्स में हैं को बहुत ध्यान से समझना और इस पे आगे बढ़ना होगा इस पर आगे बढ़ना होगा इस तो यह क्या करेंगे जो रेजुलिशन है लिए गया थे इट फिल प्रमोट एंडिस्ट्रेंट सब रीजनल ऐड में इन लिटर्शन चोपरेशन जो भी इंट अपरेशन है जारी से सब रीजनल जो उनको बनाएंगे जिसे की इस तरीके कि नैच्टर डिजास्ट्र मिट्टिगेट किये जा सकें और रिड्यूस किये इस प्रोसेस में किन-किन चीजों पर ध्यान दिया जाएगा जैसे कि human and institutional capacity is building and strengthening मानव या institutional ठीक है capacity building and strengthening capacity building and strengthening ध्यान दिया जाएगा technology share की जाएगी collection किया जाएगा प्रसार किया जाएगा और you tolize किया जाएगा किसको information ठीक है इंफ्मोर्मेशन को technologies , 80-80 किया जाएगा प्रसार किया जाएगा उस का utilize किया जाएगा निस वस information का कैसे हम यूद्, मिला सकते हैं उन चीजों पर ध्यान दिया जाएगा और रिसोर्स को मूबलाइज किया जाएगा अगर आपके पास संसातन उपलब्द हैं तो एक जगह से दूसरे जगह तक उनको पहुचाया जासके अगर अगर इंडिया में डिजास्टर की बात करें आप जानते हैं कि इंडिया बहुत ही बड़ा देश है वास और डाइवर्स इंटरम फिचकल और सोस्यों कल्चर एट्रिब्यूट्स चाहे वह बहुत की के अधार पर ले या कल्चर की अधार समाजिक संस्कृतिक के अधार अगर हम ले ले तो बहुत ही बड़ा देश है इतना ज्यादा वराइटीज अधर कंट्री में आपको नहीं देखने को मिलेगे चाहे वह में प्रस्पेक्टिव से हो चाहे नेचरल प्रस्पेक्टिव से अब उन सब चीजों पर हम बात कर लेते हैं जैसे कि सबसे पहले आर अगर्ट कोई इस आर टेक्टोनिक और इजिन है इसका टेक्टोनिक और मतलब कि प्रेटो को किसनिक वजे से होता है ठीक है काफी डिवास्टेटिंग हो सकता है एंडियर एरिया ओफ इंफ्लेंस आसो कॉइट लाज जो एफेक्ट होता है वह काफी जादा एरिया तर ठीक है इस तरही किसे कह सकते हैं कि इसमें होता क्या है कि अर्थ के अंदर प्रेटो का मूव्मेंट होता रहता है जो कि sudden release of the energy during the tectonic activities जहां पर energy sudden अचानक से ही होती है प्लेटो को किसकने से कहां पर आर्थ की क्रिष्ट पर ठीक है और इससे और भी चीज़े जुड़ी भी है हो सकता है कि प्लेटो को किसकने की वज़े से जो अंदर करलावा है मैगमा है वो इरॉप्ट हो बाहर आ जाए ठीक है जिसको हम वाल्कानिक इरॉप्शन कह देंगे हो सकता है कि चट्टाने तूटके गिरने लगे लैंड स्लाइड हो जाएं सब्सीडेंस हो जाएं धस जाएं ठीक है ज्यादा तर माइनिंग एरिया जहां पर खनल ज्यादा होता है यह फिर उन जोगों पर जहां पर डायम या रिजर्वर बने हुई है ठीक है तो आर्ट्टकुए की वज़े से जिस भी एरिया में आ रहा अगर इस तरह की जो प्लब्ट है तो उन पर क्या इंपक्त पड़ा है और जा तो फिर लैंड स्लाइड हुई हो सब्सीडेंस हुआ हो ठीक है तो देखेगा कि आप जहां पर बहुत है जिस भी जगह पर हैं इस समय तो वहां पर देखेगा क्या कभी अर्थ कोई काया है और अगर अर्थ कोई काया है तो उसका क्या इंपक्त रता है ठीक है कमेंट शेक्शन मुझे बताईएगा इंडिया की प्लेट जो है इंडियन प्लेट वह लगातार खिसक रही है अगर हम एवरेज देखें तो वन सेंटीमीटर पर यर के हिसाब से ठीक है किस डिरेक्शन में नौर्थ की डिरेक्शन इस तरीके से अगर हम डिवाइट करें इस्ट वेस्ट नौर्थ और साथ ठीक है कह सकते हैं आप तिब्बत की तरह आगे की और बढ़ रही है नौर्थ और नौर्थ इस्टन रिजिन इस प्लेट के मुवमेंट से क्या होगा कि कॉंस्टेंटली ऑब्स्ट्रेक्ट बाई यूरेसियन प्लेट यह जो ऊपर की यूरेशियन प्लेट है यह आप देखें मैं मैं दिखा देता हूं प्लेट इंडिया है तो यहां प्लेट है आपको चाइन अफगानिस्तान तुर्कमेंटितान और कजाकिस्तान यह सब इधर मिल जाएं कर्गिस्तान थी सब यूरेशियन प्लेट के अंदर में आते हैं तो यह काम करती है तो उसके कारण होता क्या है कि जब इंडियन प्लेट इस तरीके से यह आगे की तरफ बढ़ रहे है और यहां पर यूरिशन प्लेट है मौजूद है पहले से तो या तो इस तरीके से इस से टक्रा के उपर उठ जाएगी ठीक है जो माउंटें वगरा या न फोल्डिंग होने लगती है इन में तो इस तरीके से माउंटेंस हमें देखने को में ठीक है पर जो कि हमाले उसका बेस्ट इग्जामपल है कुछ अर्थ साइंटिस्ट इस डिसीजन पर आये हैं और एक थियोरी दी है इमर्जेंस ऑफ फॉल्ट लाइन की इमर्जेंस के वि दीवर धीमा कृष्णा जो कि कि टीबूटी कह लिए आप नियर लातुर एन उस्मानवबाद साहए दोसना उस्मानवद हैं में भी अगर यहां पर डीमिज जाये तो ठीक है जो कि महाराष्ट में है यहां पर आपको फॉल्ट लाइन काफी देखने को मिलेगी थियोरी आफ इमर्जेंस ऑफ फॉल्ट लाइन और जो कि एनरजी बिल्डप इरॉंग देखने को मिलेगी आपको इन एरिया में जहां वीमर रिवर्फ लोग होती है ठीक है लातूर के एरिया के पास यहां उस्मानबाद महाराष्ट के पास यहां पर आपको फॉल्ट लाइन देखने को मिलेगी तो इस पर काफे रिसर्च हुई है यह क्या है यह ब्रेकिंग डॉन ऑफ इंडियन इंडियन प्रेट को तोड़ा है जिसने ठीक है फॉल्ट लाइन वहीं से आपको ब्रेक मिलेगी तो इस पर कई सारे इंस्टूट ने रिसर्च भी करी है आगे कुछ इंस्टूट के नाम दिये गाए जैसे कि नेशनल जीओ फिसकल लैबोरेट्री जीओ लॉजिकल इन्टेंसिव एनलिसिस करी है आज को एक की विसाय में ठीक है जो कि इंडिया में आते हैं अलग-अलग सालों में जाब पीछे आ चुके हैं उन सब पे इन्होंने इस्टडी करी तो इस इस्टडी की बेस पे उन्होंने इंडिया को कि अर्च की जोन को वाइब में डिवाइड किया है क्या है वो फाइब पार्ट्स एक तो है वेरी हाई डेमेज डिसक जोन सेकेंड हाई डेमेज डिसक जोन थाड देन लो और देन वेरी लो ठीक है और जो इसके अलावा की जो जगहें हैं वो सेफ है काफी ठीक है consider safe are formed from the stable landmass covered under the deck and plateau और जो deck and plateau के अंतरगत आती हैं जितने भी landmass वो काफी safe माना जाता हूँ कि इसके इसके हैं यह तो अर्थक्विक हमने समझा इसके सोचों इंवार्मेंटल कॉंसे क्या होती यह समझ लेते हैं यह कीवल डैमेज नहीं करते हैं सेटलमेंट्स को जहां हूं में सेटलमेंट्स हैं यह infrastructure है, transport है, communication network है, industries है बलकि और भी विकास की गतिव इधियों पर impact डालते हैं जैसे की यह population को loot लेते हैं कैसे material बरबाद हो जाते हैं उनके घर में जो भी चीज़े मौझूत होती है या जो भी आज तक उन्होंने कमाया है उसकी वज़े से जो भी चीज़े उन्होंने बनाई है वो सब डैमेज हो जाता है जो भी उन्होंने आज तक समाजिक संस्कृतिक तरीकों से जो भी चीज़े पाई है या आसपास के एरिया में डैबलब्ट की है एक एरिया में वो डैवलब्ट कर देते हैं वहां का कल्चर ठीक है आपको किसी भी ऐल्या में आज जहां पर भी रहते से ठीक है पूरवजों से बचाते चले आए हैं इस तरह की कि नेजुरल जिजास्टर जो सडन आती है वो सब बरबाद करके चली जाती है ठीक है तो ध्यार लखी कर केवल आज की बनायावी चीजों पर नहीं उन चीजों पर इंपक्ट डालती है यह सब नेजुरल हजार जो क काफी पराणी जन्रेशनों से संजोती आएं सब्सक्राइब बहुत पराना मंदी ठीक है खज़राओ और चले जायां यह अधर जगों पर चले जाने ठीक है और वहान पर वोस्छ एडिया में सब्सक्राइब कोई का गया तो वह सब डैमेज हो जाए तो नेट हम से जोंगे चले आ रहे हैं वह सारी चीजए एक के में सब बद्धा ऑगे देखते हैं कर सने हैं कि इतने गहरे गहरे जाती है कि आप कह सकते हैं तो बाद में अंदर जान एंसान पिषोष जे Lorenственный pesos कि कभी भी ब्रैक्त हो सकते हैं तो कभी हो सकते हैं एक लेन्ड कि छलाइट और एंफेक्ट्रायड राती है ठोड़े दुन तस से को कि अफेक्टा ठीन तोसे अचिछ हो सकता है पॉसब्ल मुष्सप्र हो सकते हैं डैकर लेन्मेड ि। क्या साओ और कि जैसे की cracking sliding overturning buckling and collapse buckling क्या चीज़ है buckling यह देखें यह है buckling मिन्स इस तरीके से हमें दबाव देखने को मिलता है कि उपर से किसी चीज़ का ऐसा लगा आए कि दबाव डाला गया तो यह थेड़ा हो गया ठीक है यह buckling है तो यह किसी भी बॉड़ी के मिन्स बिल्डिंग की बॉड़ी को डैमेज कर देती इस तरीक बखली पूरी तरीक इस तूटती मगर टेड़ी हो जाती जो कि कि यह काफी समय तक टिक ही नहीं है कि पॉसिबल चेन इफेक्ट भी हो सकते हैं कि वाटर में जैसे कि वेफ्स क्रियेट होती है हाइड्र डैनेमिक प्रेशर होते हैं टिक है सुनामी आ सकती है यह समय पॉसिबल चेन इफेक्ट है अब कुछ हाई डैमेज एडिया और काटिगरी जो फाइफ डिवाइड करी उनको देख लेते हैं यह समझना बहुत जूरी है अब यहां भी ध्यान रखेगा इंडिया के किस पार्ट में आप रह रहे हैं और वह किस जोन की अंतरगत आता है मुझे कमेंट बॉक्स में बता अब गुजरात का कच्छ वाला ऐरिया यह सब आएगा वेरी हाइड डैमेज इस्ट जोन और एक दूसरी कटिगरी है जो की हाइड डैमेज जोन में आएगी हाइड डैमेज जोन जैसे की इस कि थोड़ा कलर लाइट है यह सब एडिया जो जम्मो कस्मीर हिमाचल उत्राखं तर घंड का काफी पार्ट वरी है मेर Explan described by YouTube पार्ट, एंक प्रवडे का फिर से जोन गच्छा उससे लगा हुआ ही है हाई अर्ய है तो यह सरी है मौडरेट में क्या आएगा और लाइट कलर हो जाएगा ठीक है यूपी का बिहार का एरिया एंपी का एरिया हो गया महाराश का कुछ एरिया होगा राजिस्थान का एरिया होगा गुजरात का एरिया होगा यह कोस्टल एरिया हो गया इधर का करनाटक का खेरल का यह सब अंधरा का कुछ पार्ट हो गया कोस्टल का ठीक यह वेस्ट बंगॉल का पार्ट हो गया लो डैम औरिशा का कुछ पार्ट का कुछ पार्ट और यहां पर महाराष्ट करनाटक केरल तमिलाडू अंध्रा तिलंगाना यह सब कुछ पार्टा जाएगा लो डैमेज रिस्टोन में बैरी लो में मैंने बताया थे कि डेकिन कप्लीटू ठीक है यह सेंट्रल हाइलेंड बगएर और यह औरिशा का कुछ पार्ट यह सब जो प्लेइन लेंड एरिया हैं वहां पर यह बीच है ठीक है वह सब वैरी लो डैमेज रिस्टोन में आएंगे और देख लेते हूं जो मैंने अभी आपको दिखाया था फिसर वह कैसे डेवलप्ट होता है सर्फिस सिस्मिक वेवस की वज़े से ठीक है कहां पर आर्थ के क्रिश्ट को आप लेयर ऑफ दा आर्थ क्रिश्ट जहां से क्या होता है इन फिसर से वाटर और अधर वोलेटायल मेटिरियल बाहर आत से हैं कभी-कभी ऐसा होता है ठीक है यहां से एक सब्सक्राइब करने लगते हैं जो भी इनके सराउंडिंग में आएगा एरिया वो सब्सक्राइब हो जाएगा ओके जेसा का एरिया आधक को जया है सब भी जानते हैं मगर के सिर्फ जाना ही काफी नहीं होगा हमें इसको के से लुशन के लिए बी च्दम उठाने होगा ठीक है अर्थ को एक हजार मेटिगेशन कैसे होगा अगर हम इन सब चीजों पे को कम करना है रोप तो सकते नहीं कि नच्रल चीजे हैं किसी भी हालत में आप नहीं रोप सकते मगर इनको कम जरूर किया जा सकता है ठीक है जैसे कि अगर हम preparedness पे अगर इनकी धान दे मुंस पहले से ही तियार रहे कि यह ज्यादा बैतर होंगे मेजर से मेजर से तो बाद में लिए जाएंगी कदम बाद में उठाए जाएंगे जो भी तुदार किये जाने हैं मगर उससे पहले ही हम तैयार रहें तो इनके काफ्ट को काफी कम किया जा सकता है तो इस के लिए क्या कर सकते हैं हम earthquake monitoring center सेंटर भी कहते हैं GPS का यूज कर सकते हैं जिसका फुल फर्म जियोग्राफिकल पोजिशनिंग सिस्टम है जो कि काफी मदद करेगा इस बात की करने में की टेक्टोनिक स्प्रेट का मुवमेंट गैसा चल रहा है ठीक है अगर मुवमेंट हमें GPS की तुरू पता चल जाए तो नहीं यह चीए तो बहुत ही आसार होगा कि हम उस एडिया से उन लोगों को हटा दे हुमें से इसे बंद को हटा दे अर्थ को जैसे सिच्वेशन आने से भी पहले ही तो हम यह डैमेज को काफी कम कर सकते कि वन प्रॉपर्टी का डैमेज होगा हुमेंट को मता सकते हैं और ह अपने साथ काफी जो इंपोर्टन थिंस उनको भी लिए जा सकते हैं ठीक है और एक काम किया जा सकता है एक वन्रेबिल्टी मैप तयार किया जाए कंट्री का ठीक है जहां पर इस तरीकी के नैच्रल डिजार्स अक्सर आते रहते हैं तो एक कॉमन फिनामेना बन जाता है कि का काफी कम चांदस हैं कि वहां पर सेटल्मेंट किया भी जाए या कोई इंडेस्ट्री इस्टैबलिस्ट की भी जाए ठीक है और रिस्क इंफोर्मेशन को जादा से जादा लोगों तक पहुंचाया जाए चाहे वो चाइल्डूड में बच्चों को समझाया जाए टेलिविजन टेलीकास्ट टेलिविजन प्रसारित करें लोगों तक चीजि ज्यादा से ज्यादा पहुंचाया जा सकते हैं तो कि जितनी ज्यादा इंफॉर्मेशन वोग उतना ज्यादा कदम उठापाएंगे और वह बहुत सारे से इसे ऐसे हम अपने घर को मोडिफाइग कर सकते हैं ठीक है बिल्डिंग को की डिजाइन को मौडिफाई कर सकते हैं जो कि ऐसे अरिया हम बनाए जारे हैं जो कि वनुरेबल हैं जैसे कि हमने अब सुनते हैं कि बहुत सारे ऐसी बिल्डिंगे बनी हैं जो कि आज की के मिनमम इंपेक्ट को जेल सकती है ठीक है और लास्ट में हम यह कहें कि चीजों को मेंडेटरी कर दिया जाए तो एड़ॉप्ट अर्थ को एक रेजिस्टेंट डिजाइन अगर आप बिल्डिंग बनारे तो वह एक रेजिस्टेंट होने चाहिए ऐसे डिजाइन की बिल्डिंग तियार की ठीक है और बहुत ही हलके करें कंस्ट्रक्शन की समय जिसमें कि अगर डामेज भी हो या बिल्डिंग इंदर या उदर किसी भी डारेक्शन में गिरे ठीक है तो आसपास की इरिया में इतना ज्यादा डामेज ना कि रिए ठीक है जैसे अर्थक्विक है अब और समझ लेते है नेच्रल डिजास्टर क के बारे मूँ सुनामे अगर सी फ्लोर में अर्थक्विक आता है या वाल कैनिक इरॉप्शन होता है तो क्या होगा सदन ही अचानक ही वाटर का ओशन वाटर का डिस्पेस्मेंट होगा ठीक है हो सकता है कि यह वर्टिकल वेव हो वर्टिकल वेव उठें ठीक है जिसको हम सुनामी कहते हैं जा हर्बर वेव कहते हैं ठीक है या सिसमें एक सी वेव कहते हैं कि एक इनिश्यल डिस्टर्बेंस ऑशन में अंदर में क्रियेट हुआ फिर उसके बाद वेवस उठी और इसनी वेवस को कफी हाई वेवस होती है ठीक है इन्हीं को ही हम सुनामी कहते हैं कि सुनामी के और भी नाम है जैसे कि हार्बर वेवस हो गया हो सकता है कि आप से एक्जाम में पूछे और सिस्मिक सी वेवस हो गया कुछ अंता नहीं सब एक ही जीजए इस तरीके से वेवस आने के बाद यह दो लगती है इस तरीके से हाइड और लोटरो इस फॉर्म में इस तरीके से वेवस आप जानते हैं कि ऐसे मोथ करती है तीक है है in order to restore the water level water liver restore करने के लिए इस तरीके से आइक्रेस्ट और लोटो में चलने लगती है कि यह हमने प्रिवेश क्लास में किया था अगर आप नहीं थे तो वहां जाके आप देख सकते हैं वीडियो के विद्फीगन मैंने समझाए है कि अगर जो वेव की स्पीड है अगर आपको यह समझना है ठीक है कि से स्पीड से होगी तो यह डिबेंड करता है कि जो वाटर की डेप्थ है वो कितनी है ओशन ये थे बेंड करता है कि वेव की स्पीड कितनी होगी अगर सेलो वाटर है तो वहां पर स्पीड काफीड आदा तेज होगी कंपेर्जिन में जहां पर डीप ओशन होगा थेंगैं इंपेक्ट आफ सुनामी इस लेस्ट ओवर दो ओशन एंड मोर नियर दो जो सुनामी का इंपेक्ट होता है तो आप समझ दीजे कि बहुत ही कम होता है अला कि होगा भी तो अगर पढ़ भी रहा हो तो पता भी नहीं चलेगा मगर हमें सत्सक्राइब माइं तो ऐसे रहा है तो इस लेखा से और को आप समय चेंगे बहुत चाहिती है इस दो आप सब्सक्राइब कर दो अब कोई पानी का जहान वह ज्यादा एफेक्टिब नहीं होगा सुनामी की वज़े से क्यों कि इस डिफकल टू डिडेक्ट असुनामी इन टीपर पार्ट आफ दो ओशन क्योंकि अगर यहां पे इस तरीके से सिप जा रहा है ठीक है आप जाना है कि वेर्स उठी मगर जो नीचे इस तरीके से चलिए तो ओशन में इतना ज़्यादा इंपक्ट नहीं पड़ता और ओशन में ही सिप है जब यह लैंड एरिया की तरफ आती है ठीक है तब यह और ज्यादा इंपक्ट करने लगती है ठीक है तो यह कुछ उचाही तक ही उठेगा सिप और नीचे आ जाएगा फिर उठेगा फिनिच आ जाएगा ऐसे चलता रहेगा ना यह होता क्यों है ओवर डीव वाटर दा सुनामी एस वैरी लॉंग वेव स्लैक्ट क्योंकि डीव वाटर जहां पर होगा वहां पर सुनामी की लहरे होंगी वह काफी लंबी-लंबी होंगी मिन्स क्या कहें कि जो क् हाइट ज्यादा होगी ना पर ज्यादा होगी तो इस कारण से सिप को भी वह ज्यादा उचाहित तक नहीं उठा पाते हैं आप अगर यह अगर एक दो मीटर तक उठाती भी तो इसको उठाने में भी काफ़े टाइम में लगता है क्योंकि अब जो क्रेस्ट और टोब रन ना है वो इस तरीके से हैं ठीक है तो यह काफी लंबे लंबे पड़ रहे हैं तो इससे टाइम लगता है दूसरी क्रेश्ट को आने में तो ज्यादा इंपेक्ट देखें को नहीं मिलेगा यह मिंस डीप अंडरस्टेंडिंग है यह कभी कदार आपसे में पूछ सकते हैं कि अगर शिप है या ज्यादा इंपेक्ट क्यों नहीं लालती तुनामी ठीक है क्योंकि वेवलेंध जो हो गई तुनामी हैस वेरी आपको सुनामी ज्यादा उन इरिया में मिलेगी जो कि पैसिफिक के अंडर में आते पैसिफिक रिंग और फायर के आपने हो सकता है कि साइथ मूवी देखिए और रिंग ओफ आयर तो उसी से समझेजे जिए पैसिफिक रिंग ओ फायर है जिनके कोश्ट काफी लंबे हूं जैसे कि अलास्का जापान फिलिपिन्स और आदर आइलेंड और सौथ इस्ट इसिया तो अलास्का जापान और फिलिपिन्स आई हम देख लेते हैं कहां पे हैं यह है पैसिफिक रिंग ओफ फायर ओके अलाकि यह है अलास्का जापान इदर है ठीक है मगर हम आपको पॉर्टिकल मैप समझा देते हैं यह है अलास्का ओके यह है जापान और यह है फिलिपिन्स ठीक है तो यहां पे ज्यादा आपको देख लोग मिलेगा और कुछ साथे इस्टेसिया के नेशन है जैसे की इंडोनेशिया मलेशिया म्यामार स्री लंका और इंडिया तो यहां पे देख लेते हैं यह इंडिया का एरिया है यह मलेशिया है यहां पर बर्मा कह लिजी यह में मार कह लिजी यह इंडिया है आप जानते हैं और इससे रहा है ठीक है तो इन जोकों पर आपको देखने को मिलेगा कि इंडिया के सब्सक्राइब करेजिए यह में कि इंडिया ने अपनी इच्छा discut इंटेनल सुनामी को स्पानिकाएब ट्रॉपिकल सैख्लुन को ये सारी चीज防 समझ रहें प्रॉपिकल सैख्लोन कि अगर हम बात करें इस तरह के साथ समझछते हैं है लॉज मिलयों पमति के नांद आट कि ये जादा एंकर मिलंगे जयादा पाउर होगा जहां पर लोग डिया होगा कि और वो लो प्यूटं़ इस तरीके से यह 30 दिग्रीट नौट की लेटिटूट है ठीक है और इसके बीच में आना चाहिए यह regime अगर हम होडिजनली देखें तो यह 500-1000 km तक होगा ठीक है अगर हम वर्टकली देखें तो 12-14 km तक होगा ठीक है ध्यान रखेगा अगर है टॉपिकल साइक्लोन या जिसको हम हारीकें भी कहते हैं वह हीट इंजन की तरीके हैं और जिनको एनर्जी कहां से मिलती है लेटेंट हीट की वज़े से ठीक है रिलीज ऑफ लेटेंट हीट और अगर्ट ऑफ कंडेंसिशन और मोश्टर का हीट रिलीज होती है लेटेंट हीट की माध्यम से यह साइक्लोन अब्सार्व करते रहते हैं ठीक है और यह विंट गैदर हो जाती है आफ्टर मुविंग ओवर दा ओशन एंड सीज ठीक है गैदर होती है और इस तरीके से फ्लूप होने लगती है कि यह देखी रिंग ओफ फायर है मैंने आपको साइब दिखाया होगा यह भी ठीक है यह सब फिलिपिन वगरा का यह नौट इस जेनरेशन ही सब आता है अगर देख लेते हैं साइक्लोन के बारे में कुछ कंडिशन है जिसकारंट से ट्रप्रिकल साइक्लोन जैसी घटाइं होती है अगर लार्ज और कॉंटिन्यूस सप्लाई होती रहे किसकी वाम और मॉइस्ट इयर की नमी हो एयर में हो गर्म भी हो ठीक है डाइट कैन रिलीज इनॉर्मस लेटेंट हीट और वह काफी मात्रा में लेटेंट हीट को क्या करेगी रिलीज करेगी और क्या होना चाहिए इस्ट्रॉंग कोरियोलिस फोर्स होना चाहिए बेट्वीन जिरो डिग्री तुरे फाइव डिग्री लेटिटूड आप जानते हैं कि इस इडिट्रॉंग में फाइब डिग्री या इससे नीचे फाइब डिग्री ठीक इस एरिया में आपको ट्रॉपिकल साइक्लों नहीं मिलेंगी यहां पर को पेक्ष्ण नहीं होता इ सब्सक्राइब करें लोकल डिस्ट्रेबंस इरांड विच और साइक्लों टैबल कंडिशन हो कहां पर फ्रोड टोपोस्पेर जो कि आप जानते हैं कि मैंने बता है था कि अगड़ी सब्सक्राइब भी जानता है और इस अगर है आप से टन आख जो कि आपट कर रहे हुँ जिसके कानल से लोकली इस तर पर या थानी इस तर पर डिस्ट्पर होता है और साइक्लोन होते हैं अंत्य था अपसेंस ऑफ स्ट्रॉंग वर्टिकल विंस वेज डिस्टर्ब वर्टिकल ट्रांसपोर्ट अगर यह वर्टिकल वेज डिस्टर्ब हो जाती है साइक्लोन होता जा रहा था अगर साइक्लोन और मदभूत होता जा रहा था करें जाता है लेटेंट हीट मिलने का मश्चरीयर से वह खत्म होने रगता है कनेक्शन ब्रेक हो गया तो अब धिरे-धिरे सांथ होने लगेगा तब यह कहा जाता है कि लैंड एरिया पे पॉस्टे ट्रॉपिकल साइक्ष्ट्रोन सांथ क्यों हो जाते हैं खत्म होने लगते तो उसका यह जाने कि जहां से उनको एनरजी मिलना ही होती थी वह ब्रेक हो जाती है कि वहीं से लेटेंट करने सेशन और लेटेंट हीट हीट हो कि वह साइक्ष्टरोन को और मद्बूत ताकत बनाने मद्दगार होती है जैसे ही राइंड शर्फिस एरेंप पहुंसता है तो वह लगता है यह चीज़ धान रखेए का है इस्ट्रक्चर ऑफ ट्राइपको सईक्लो लों कि अगर हम बात करें है जो स्क्वाइट सेंटर होगा है इस तरी कि सर बना दी थैक्ष्व एस सेंटर होगा यह सेंटर के अगर हम बात करें यह वाउम और लो परेशर होगा यहां ठीक है कि और यहां पर आपको लाउट बगरना नहीं मिलेंगे इसकी स्राउंडिंग में जरूर मिलेंगे इस तरीके से जहाँ यहां पर क्लाउट मिल जाएंगे आपको मगर नहीं मिलेंगे और किस टाइब के लावा साइड में किस टाइब की मिलते हैं कि सोचे और बताईए का में तो जो तो सेंटर वोग वह कोई बॉदल नहीं वह और उसी को हम आई आफ दा स्टॉम कहते हैं ध्यान रखेगा जहीं है आई आफ दा स्टॉम के जहां पर यह टॉपिकल साइकलोन होगी तो आइसो बार वहां पर आप देखेंगे प्लेस्ट होंगे आइसो बार क्या होते चांदें हम आइसो बार वह थाहते हैं वह लेकलोन होंगे जो जो थायके जो मिलसर एक सब्सक्राब देख आएक हैर्स का सब्सक्राउय मुझा eval जीन दो यह जोड़िन ज tempo क्यां इस समानदी प्लेया सर गलार है वहां इस सच्पयर में उसन द्लिख दूद बार केelly हमतीृघर को तो इस इस जोगा पर ट्रॉपिकल सेग्लोन के पास आपको क्लोजली प्लेश मिलेंगे तो इच अधर स्वाइंग हाई प्रेसर ग्रेडियंट ठीक है अधर नॉर्मली आपको इन में क्या मिलेगा 14-70 एंबी के आसपास प्रेसर मेरेगा पर 100 किलो मीटर ठीक है लेकिन कुछ जगह पर ऐसा भी हो सकता है कि 60 एंबी क्या पास हो पर 100 किलो मीटर तो ध्यान नकिएगा को जुरुए नहीं की फिक्स्ट हो और जो विंड का एक्स्पेंशन होता है वह कितना होगा करीब 10-150 किलो मीटर के आसपास फास फॉम दे सेंटर ठीक है यह यह ठीक 10-150 किलो मीटर के आसपास ठीक है तो हम लोग इस चैप्टर में आज यहीं तक रखते हैं और जो भी रेश्ट आफ टॉपिक्स बचें वह हमनों नेक्ट वीडियो में कवर करेंगे और प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब दे चैनल थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो थैंक यू सो मच